वेरी गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स वेलकम टू नीरास क्रेटिव किचिन गार्डन दोस्तो आज सुबह की सुरुवात रंग बिरंगे फूलों के साथ और उमीद करती हूँ हम सब भी फूलों की तरह यूही हसते और बुस्कराते रहें और आज के टॉपिक को सुरू करती ह हूँ मेरा आज का टॉपिक है वेजिटेबल्स हार्वेस्टिंग अब इधर करेले की बेल में जाएंगे इधरे लगा हुआ है करेले में सबसे जादा प्रॉब्लम यह होती है कि यह जाड़ी उसमें छिप जाते हैं यह भी एक टफ टास्ट पैसको तोबना भी एक यह रहा हुआ ही ठास्तो प्र्हुट्छट गड़े एक बड़ कर बादे मारें इडरे एक बाते हैं illustrate यह 1 बिकी है इस तरीके से एक और तोड़ गिया, अभी धर तोड़े को भी तोड़ लेते हैं, और हम प्लांट लवर के लिए सबसे खुछी का टाइम तो हार्वेस्टिंग का होता है, क्योंकि पॉंधे को बढ़ते हुए देखना, उसके खाट डालना, फिर ये सब चीजे करने में बहुत की मज़ा आता है, अब इधर भी देखिए, इधर ये तोरई लगी हुई है, इसको भी हार्वेस्ट कर लेते हैं, देशी तोरई, ये करेला, पर एक तो रही और लगी है, और इस बेल में पूरे जैवित तरीके से जो खाट की जाती है, उससे इसका स्वाधी पढ़ जाता है, ये देखिए, और ये रही एकोस, और इकरेला ये लगा हुआ है, और ये बैगन का पेड़ है, इसमें भी बैगन लगने लग रहे हैं, और ये कद्दू लगा हुआ है, कद्दू लाल हो गया है, इस बाद काफी अच्छी हुए कद्दू, काफी हाड होता है ये तोबने में, अबिए टेक में लगपे, अबिए टेक्दू अबिए प्याए, आवलिख लगने में लगने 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 में, इधर भिंडी, भिंडी काफी बड़ी हो चुकी है, इधर भिंडी, और ये तिसरा कद्दू, तो इस तरीके से हमारी हार्वेस्टिंग आज कम्प्लीट होगी है, तो दोस्तों आपको मेरा ये जो हार्वेस्टिंग का वीडियो है, अगर पसंद आए तो प्लीज इसे लाइक कीजिएगा, सब्स्क्राइब कीजिएगा, थेंक्यू, हब नाइस देल,